दोस्तों Realme X7 series finally India में लॉन्च हो चुका है और ये फ़ोन का जो सीधा टक्कर होने वाला है, खास करके Realme X7 का टक्कर होने वाला है Mi 10i के साथ में दोस्तों, जो काफ़ी ज़्यादा सोल्ड हो रहा है और अपने पहले तीन वीक में दोस्तों 400 करोड़ रुपए का फ़ोन जो है सोल्ड हो चुका है। सो आप सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा फ़ोन सोल्ड हुआ है और कितना ज़्यादा लोग इस फ़ोन को पसंद कर रहे हैं। मैं भी पर्सनली Mi 10i को यूज़ कर रहा हूँ और इसका कैमरा मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है। चलिए आज के इस वीडियो में देखते हैं कि Mi 10i के साथ कितना ज़्यादा टक्कर दे सकता है Realme X7। दोनों के बीच में एक छोटा सा कंपैरिजन करेंगे और आपको बताएंगे कि दोनों फोन में से अगर आपको चूज करना हो तो आपके लिए कौन सा फोन बेस्ट रहेगा। तो बिना किसी देरी किए वीडियो को चालू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करते हैं दोनों फोन की बिल्ड क्वालिटी को लेके। दोस्तों दोनों ही फोन में अगर आप डिजाइन देखोगे तो डिजाइन काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। पीछे जो कलर्स हैं दोस्तों वो भी काफी अच्छे हैं। दोनों फोन के कलर्स आपको जरूर पसंद आएंगे। दोस्तों Mi 10i की बात करें अगर तो पीछे इसमें ग्लास बैक बॉडी का इस्तेमाल किया गया है, पीछे गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन भी आपको देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं जो Realme X7 है ना, इसमें पॉलीकार्बोनेट बॉडी का इस्तेमाल किया गया है और ये भी काफी अट्रैक्टिव कलर्स के साथ आता है। और यहाँ पे दोस्तों आपको पीछे की तरफ कोई भी प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलता है। सो यहाँ पे आपकी पर्सनल चॉइस पे डिपेंड है कि आपको ग्लास बैक बॉडी ज़्यादा अच्छी लगती है या फिर आप पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ जाना चाहोगे। दोस्तों मैं यहाँ पे ग्लास बैक बॉडी को चूज करना चाहूंगा क्योंकि ग्लास बैक बॉडी वाले फोन अगर आप हाथ में लेंगे तो वो ज़्यादा प्रीमियम लगता है, इसमें स्क्रैचेस आने के चांसेस कम रहते हैं। लेकिन एक डिसएडवांटेज ये भी है कि बाय चांस अगर कोई हार्ड सरफेस पे आपका ग्लास बैक बॉडी वाला फोन गिर जाता है तो आपका फोन का बैक जो है ना वो टूट सकता है। सो ये एक डिसएडवांटेज है ग्लास बैक बॉडी का। वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ Realme X7 के पॉलीकार्बोनेट बॉडी की, तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपके फोन से बाय चांस अगर गिर भी जाता है तो आपका बैक नहीं टूटेगा यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट बॉडी में दोस्तों आपको स्क्रैचेस आने के चांसेस ज़्यादा देखने को मिलते हैं। सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप Realme X7 लेते हैं तो उसके साथ दोस्तों आप एक अच्छा सा जो है बैक कवर जरूर यूज करें ताकि स्क्रैचेस जल्दी ना आए। मैं तो दोस्तों यहाँ पे ग्लास बैक बॉडी के साथ जाना चाहूंगा, बाकी आप क्या सोचते हो कमेंट में हमें जरूर बताना। अब अगर डिस्प्ले को लेकर बात करते हैं दोस्तों तो दोनों ही फोन में काफी बढ़िया डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है। Realme X7 में 6.4 इंच का आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन आपको देखने को मिल जाती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इस फोन में है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको सिंगल पंच होल देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले क्वालिटी Realme X7 की काफी ज्यादा अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। वहीं पे Mi 10i की बात की जाए तो यहाँ पे आपको 6.67 इंच का थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलता है और यहाँ पे फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन आपको देखने को मिल जाता है। I P S L C D panel का इस्तेमाल किया गया है, 120 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है और 240 हर्ट्ज का आपको टच सैंपलिंग रेट देखने को मिल जाता है इस फोन में।
और साथ ही साथ डिस्प्ले में भी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है और सिंगल पंच होल आपको सेंटर में देखने को मिल जाता है। वहीं पे Realme X7 में दोस्तों डिस्प्ले में कौन सा प्रोटेक्शन है इसको लेके कंपनी ने कुछ भी नहीं कहा है। और Mi 10i में दोस्तों आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है, यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। सो दोनों की डिस्प्ले में आपको अलग अलग एडवांटेज देखने को मिलते हैं। किसी की डिस्प्ले में आपको हायर रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है तो किसी में आपको सुपर एमोलेड देखने को मिलता है। सो यहाँ पे आपकी पर्सनल चॉइस पे डिपेंड है कि आप सुपर एमोलेड के साथ जाना चाहोगे या फिर आप higher refresh rate LCD panel के साथ जाना चाहोगे। मैं इसके साथ साथ दोस्तों अगर दोनों फोन के वेट के बारे में बात करें तो Realme X7 जो है दोस्तों लगभग 176 से लेके 179 ग्राम के आसपास का है और ये फोन काफ़ी लाइट वेट और काफ़ी पतला है दोस्तों। वहीं पे Mi 10i की बात करें तो ये फोन 215 ग्राम के आसपास का है दोस्तों। ये थोड़ा सा आपको भारी देखने को मिलेगा। यहाँ पे बैटरी वगैरह भी दोस्तों आपको थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है, लेकिन अगर आप हाथ में लेके यूज़ करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेवी फील नहीं होने वाला है। अब अगर दोस्तों प्रोसेसर के बारे में बात की जाए, परफॉर्मेंस के बारे में बात की जाए तो दोनों फोन में दोस्तों आपको काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिल जाते हैं। दोनों ही फोन में दोस्तों आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और अगर मैं परफॉर्मेंस को लेकर बात करूं तो Realme X7 में MediaTek Dimensity 800U का चिपसेट आपको देखने को मिल जाता है और इसका एंटूटू स्कोर दोस्तों लगभग 3,30,000 के आसपास का देखने को मिलता है। वहीं पे Mi 10i में आपको स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट स्नैपड्रैगन 750G का 5G chipset देखने को मिलता है और इसका भी एंटूटू स्कोर दोस्तों लगभग 3,30,000 के आसपास का है। सो परफॉर्मेंस वाइज अगर आप देखोगे दोनों फोन को तो डे टू डे यूज में कोई भी आपको बहुत ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही फ़ोन जो है दोस्तों हेवी टास्क अगर करोगे दोनों ही फ़ोन में तो ईजिली हैंडल कर सकते हैं। सभी गेम्स दोनों फ़ोन में ईजिली चल सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है परफॉर्मेंस को लेकर दोनों ही फ़ोन में। MediaTek Dimensity 800U जो चिपसेट है दोस्तों वो 7 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है दोस्तों। वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ स्नैपड्रैगन के 750G के बारे में तो ये 8 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, लेकिन डे टू डे यूज में बहुत ज़्यादा फर्क आपको देखने को नहीं मिलने वाला है दोनों ही फोन के परफॉर्मेंस में। इसके अलावा दोनों ही फोन में आपको छह जीबी रैम और आठ जीबी रैम के दो वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं one twenty eight G B storage के साथ में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक फर्क आपको देखने को मिलता है, Mi 10i में आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, यानी अगर आप चाहें तो इसमें मेमोरी कार्ड को बढ़ा सकते हैं, लेकिन Realme X7 में आपको मेमोरी कार्ड लगाने का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। सो ये थोड़ा सा डाउन पॉइंट है Realme X7 का। अगर आप मेमोरी बढ़ाना चाहें तो नहीं बढ़ा सकते हैं Realme X7 में। और साथ ही साथ दोस्तों Realme X7 में आपको UFS 2.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिलता है और Mi 10i में आपको थोड़ा सा फास्ट स्टोरेज टाइप देखने को मिलता है UFS 2.2 का। अब अगर दोस्तों कैमरास के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा फर्क देखने को मिलने वाला है। Realme X7 में आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप पीछे की तरफ देखने को मिलता है, जिसमें प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है, उसके अलावा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 megapixel का आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाता है। वहीं पे Mi 10i की बात करें तो इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस देखने को मिलता है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिलता है। दोनों ही फोन में आपको 4K video recording का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोनों ही फोन में आपको EIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वीडियो में स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों ही फोन से आप कर सकते हो। और दोस्तों Mi 10i का जो कैमरा है ना वो काफी ज्यादा अच्छे फोटोज ले लेता है। अगर आप 108 मेगापिक्सल के कैमरा को ऑन करके फोटो लोगे तो वहां पे जो क्वालिटी निकल के आती है वो काफी ज्यादा कमाल की निकल के आती है। सो मैं रियर कैमरा के लिए दोस्तों Mi 10i के साथ जाना चाहूंगा। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ फ्रंट कैमरा की तो दोनों ही फोन में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है और Realme X7 में आपको फ्रंट कैमरा में भी EIS का सपोर्ट देखने को मिलता है। अब अगर दोनों फोन के कैमरा के बारे में थोड़ा सा बात करूं तो Mi 10i का जो कैमरा है दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे फीचर्स ऐड किए गए हैं जो आपको Realme X7 में देखने को नहीं मिलते हैं। जैसे कि आपको स्काई चेंजिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, व्लॉग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्लोन फोटोज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं दोस्तों जो Realme X7 में आपको देखने को नहीं मिलने वाले हैं। अब अगर साउंड क्वालिटी के बारे में दोस्तों बात की जाए तो Mi 10i में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको 3.5 mm ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है। वहीं पे अगर Realme X7 की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिल जाता है और 3.5 mm ऑडियो जैक आपको देखने को नहीं मिलता है। लेकिन फोन के साथ दोस्तों आपको एक कनेक्टर मिलता है जिसकी मदद से आप 3.5 mm वाले हेडफोन जो है या फिर एयरफोन लगा सकते हो। सो साउंड क्वालिटी के मामले में Mi 10i ज़्यादा बेटर है। अब अगर बैटरी लाइफ को लेकर बात की जाए तो Mi 10i में आपको 4820 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, 33 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है जो आपके फ़ोन को लगभग जो है एक घंटे में फुल्ली चार्ज कर सकता है। वहीं पे Realme X7 में आपको 4300 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है और यहाँ पे दोस्तों आपको 50 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है जो लगभग दोस्तों आपको 47 मिनट में फुल्ली चार्ज करके दे सकता है। सो बहुत ज़्यादा फर्क अगर आप देखोगे चार्जिंग में तो देखने को नहीं मिलती है। और यहाँ पे Mi 10i में दोस्तों आपको बैटरी भी थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके अलावा दोनों फोन में लगभग आपको सभी बेसिक सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। Mi 10i में दोस्तों आपको IR blaster देखने को मिलता है जिससे आप अपने होम अप्लायंस को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे आपका टीवी हो गया, आपका एसी हो गया, ये सब चीज़ों को आप अपने फ़ोन से कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन आपको Realme X7 में ये फीचर देखने को नहीं मिलता है। सो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको देखने को मिलती है दोनों ही फ़ोन में। सो अगर आप सभी चीज़ें मिला के देखो तो दोनों ही फ़ोन दोस्तों काफ़ी अच्छे हैं, नो डाउट। लेकिन दोनों ही फ़ोन में कुछ ना कुछ आपको कमी देखने को मिलती है। जैसे Realme X7 देखो तो यहाँ पे बहुत अच्छा फ़ोन है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप अगर देखोगे तो डुअल स्टीरियो स्पीकर आपको देखने को नहीं मिलता है, ना ही यहाँ पे दोस्तों माइक्रो एसडी कार्ड आप लगा सकते हो। तो वहीं पे अगर आप Mi 10i की तरफ देखोगे तो Mi 10i दोस्तों एक परफेक्ट फोन नजर आता है, सिर्फ अगर आप इसके डिस्प्ले को छोड़ दो। सिर्फ इस फोन में अगर डिस्प्ले सुपर एमोलेड हो जाती ना तो नो डाउट दोस्तों ये फोन जो है Realme X7 को पूरी तरह से किल कर देता। वैसे दोनों फोन में से अगर आपको चूज करना हो दोस्तों, अगर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले से इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है तो ईजिली आप Mi 10i के साथ जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे फीचर्स आपको मिलते हैं जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। कैमरास आपको बेटर देखने को मिल जाते हैं, बैटरी लाइफ थोड़ी सी बेटर देखने को मिल जाती है, डिज़ाइन वगैरह बिल्ड क्वालिटी वगैरह जो है वो आपको थोड़ी सी बेटर देखने को मिलती है।
और अगर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले ही चाहिए फिर जाके आप जो है realme X7 को चूज कर सकते हो। बाकी दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको अगर इन दोनों फोन में से चूज करना हो तो आप कौन से फोन के साथ जाना चाहोगे। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, मिलते हैं आने वाले वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय करें।